हेलो फ्रेंड्स, गुड मोदी केर मॉर्णिग, आज मैं आपको जिस प्रोड़क्ट के बारे में बताने जा रही हूँ, वो है हमारे घर का मिनी डॉक्टर, धी हाँ दोस्तों, इजिन्शियोई का टी ट्री ओईल, जिसको हम घर का मिनी डॉक्टर भी कह सकते हैं, विकॉज य प्लस इसमें विटामिन E भी है, आपको बालों से रिलेटिड कोई भी परेशानी हो, उसमें भी हम इस टी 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 ओईल को यूज कर सकते हैं, अब इसको हम यूज कैसे करते हैं, किसी भी नॉर्मल तेल में, सपोज आपको गुटनों में दर्द हैं, आप गुटनों के दर् पर उसमें थे चार ट्रॉप अगर इस ओईल के डाल दिये, और फिर हम ने उस टेल को यूज किया, तो इस टेल के जरीए वो जो टेल है वो अंदर तक जाएगा, और हमें बहुत ज़दी एपक्ट करेगा, बालों से रिलेटिड भी कोई प्रॉबलम होती है, जैसे बालों क गिरना, बालों में रूसी होना, कोई फंगस इंफेक्शन होना, तो हम लोग क्या करते हैं, कि हम लोग सोस्ते कि बालों में ऑईल ही अच्छी सी कर लेंगे, तो हमारी प्रॉबलम सॉल्ब हो जाएगी, बट क्या वो ऑईल अंदर तक जाता है, नहीं, अगर हम 3-4 ड्रॉप इस ओईल के उस ओईल में मिक्स करके और तो हमारा फंगल इंफेक्शन हमारे बालों का गिरना, जढ़ना सब बहुत जल्दी रूप जाएगा, यह मेरा परसनल यूज किया हुए एक्सपिरियंस है, बालों में फंगल इंफेक्शन बहुत ज़ादा हो गया था, डेंडर बह बहुत सारे इलाज भी किया लेकिन नहीं सही हुआ, फिर जा मुझे इस ओईल के बारे में पता चला और उन्हें इसको यूज किया, तो वाकई में दो से तीन यूज में हमारे बालों का डेंडर खतम हो गया, बालों का चढ़ना कम हो गया, यह सब इस तेल के कारण क्यों हो अगर सपोज यह जो बलून है, इसके हम अंदर की लेयर कोई भी चीज डालेंगे, तो क्या एफेक्ट होगा, ओवियस्ली यह बलून ब्लास्ट हो जाएगा, फट जाएगा, अब हम नॉर्मली जो तेल यूज करते हैं, सपोज हम कोई सा भी कोपोनेट ओईल यूज करते है देखी हमने इस पर दो से तीन ब्रॉप इस ओईल के डाले, काफी देर रखा उसको उनने, यूज भी किया, ऐसे हम आरे बालों में हम यूज करते हैं, बट कोई एफेक्ट नहीं हो, यह मेरे पास एक खुपलो के तेल का ओईल है, इसको भी हम थोड़ा सा डाल के देखते है दूसरे प्लेस पे, जो कि यह गारेंटी देते हैं, कि इस तेल से आपका दर्ट बिल्कुल थीप हो जाएगा, बट देखिए कि यह इतना मसले के बाद भी कुछ नहीं हुआ, मतलब यह हमारे इसके अंदर तक जाते ही नहीं है, लेकिन अगर हम इस ओईल को यूज करेंगे तो आप देखिए इसका एफेक्ट कुल जाओं एफेस कि हमें वहाद किसी गहर में होना चाहिए, अभी लाकडाओन में जहां हम बार बार elabor घॉस्पिते, छोटी छोटी प्राव्लम के लिए नहीं जा सकते यह वहाँ, हम में भी आगे हम इसके 2- Econom प्रच rehearsal वह भी कहते बिला नहीं हूज सकते है। तेंक यू